नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल में आज देखेंगे दोस्तों हिंदी का प्रेक्टिस सेट नमबर 28 इससे पहले हमने 27 कम्प्लीट कर लिये थे तो अभी आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों कि 2-3 दिन के आपकी छुट्टियों गई थी है ना तो हमारा जाना हो गया था गाउं की तरफ तो उसके लिए हम छमा प्रार थी है कि आप लोगों का बीच में तयारी थोड़ी सी तूट गई थी है ना तो आप लोग हमें अच्छा टेस्ट आप सासत लगाते हुए चलिए पहला कुष्चन निमलिखित मैं से कौन सा एक संयुक्त बेंजन नहीं है तो बहुत आसान कुष्चन है ना ये तीन हमारे पास संयुक्त बेंजन है यह देख रहे हैं आप था ना इसमें एक तरह और होता है वह इसमें नह जो आंसर है दोस्तों यह हमारा सही आंसर यह संयूक्ति वेंजन नहीं है चलिए कुश्य नंबर सेकिंड को देखते हैं निम लिखित मैंसे कौन सा सब्द तत्सम है ना तो बहुत आसानी से पैंचान लेंगे हम इन चारों में से अगनी-अगनी करके लिखा हुआ है तो कुछ होता आसानी से कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है ना तो सी वाले में जो लिखा हुआ है रा-ठे-ठी है यह जो होता है संबंध का रगक्के चिन होते हैं छेली कुश्य नंबर देखने फो अंग्रेजी का ड्राफ्टिंग अंग्रेजी सब्द ड्राफ्टिंग का भारत सरका ड्राफ्टिंग का मतलब क्या होता है प्रारूपन से होता है ऐसे कुशन में यूपीटर फ़ल एसी में पूछे जाते हैं अच्छे का से दो तीन कुशन तो आते ही आते हैं चली कुशन नमर फाइब को देखते हैं इन मैंसे कौन सा बिलोम यूग्म नहीं है ना तो कहने का मतलब यह इन मैंसे कौन सा बिलोम का यूग्म है वो सही नहीं है तो देखिए गोन दोस बिल्कुल ठीक है पाप पुन बिल्कुल ठीक है नियून अदिक बिल्कुल ठीक है ले अगर आपने बर्णमाला को बहुत अच्छे से पढ़ा है तो इसको आसानी से लगा लेंगे तो तालब बेंजिन जो होते हैं दोस्तों जो ए विकल्प में दिये हुए है वो सही अंसर है हमारा चलिए कुशियर नमर देखते हैं सेवन को अंगली पर नाचना है ना इसका मतलब इस मोहावरे का मतलब क्या होता है तो अंगली पर नाचने का मतलब क्या होता है आसानी से इसको लगाएंगे इसका होता है किसी की इच्छा नुसार चलना बी बाला आंसर ठीक हो जाएगा दांतों तले उंगली दवाना, इसका सही अर्थ क्या होगा, तो पताना है हमें, तो इसका C आंसर जो होगा दोस्तों, सही हो जाएगा, आशियर्द है करना कुशन नमर 9 देखते हैं, किसी संस्था के 25 वर्ष पूरे होने पर होने वाले निमलिखित उतसब के लिए एक सब्द है, तो 25 वर्ष जब पूरे होते हैं, 50 वर्ष पूरे होते हैं, 75 वर्ष पूरे होते हैं, 100 वर्ष पूरे होते हैं, तो हम एक जैनती मनाते हैं, आप सुनते क्या कहते हैं 25 साल पूरे होने पर मनाते हैं राजत जैन्ती चलिए कुश्य नमर्ट 10 को देखते हैं निमिकित मैंसे उपसर्ग रहित कौन सा सब्द है कौन से सब्दम उपसर्ग का प्रियोग नहीं किया गया अपको ये बता ना है तो वी वाला जो सब्द है दोस्तों इसमें उपसर्ग नहीं देखाई दे रहा है चलिए को्स्छAm को यह रहले वे किस बरग्य के वेंजक नहीं है ना तो बहुत ऑच्छा कोश्ँ है न दोस्तों हिए यह क्या है यह क्या है अन्त इस्त वेंजक जानिया चेदियेह ध्य को कुश्य नमर 12 को देखते हैं कुश्य नमर 12 में दोस्तों हमें सुद्ध बाक्य को छाटना है न तो देखिए इन चारो विकल्पों को पढ़िए आप आसानी से और सही आंसर तक पहुंची तो बी वाले में जो लिखा हुआ है पानी का एक गिलास लाओ बारवे का बी वाला उसने मा को देखा संयुक्त बाक के होगा है न चारो विकल्पों को पढ़ते हैं और आसानी से कुश्य तक पहुंचते हैं राम ने घर जाकर मा को देखा तो पहला वाला तो नहीं है दोस्तों सही ठीक है इससे तो संयुक्त बाक के नहीं बनेगा राम घर गया और उसने मा क को देखा इसको थोड़ा सा skip करते हैं सी वाले को पढ़ते हैं राम घर गया उसने मा को देखा तो ये वाला भी नहीं है तो दी वाला तो हो गई नहीं तो दी वाला बिलकुल सही है दोस्तों संयुक्त बाग के बनेगा और लगाने से तथा लगाने से एबम लगाने से ठीक है तो वीवाला सही आंसर होगा यहां से चलिए, कुशन नमर 14 को देखते हैं, रोला के पिर्थियक चरण में कितनी मात्रा होती हैं, तो दोस्तों अगर आपने चंद को बहुत अच्छे से पड़ा है, तो आप इस कुशन को लगा लेंगे, तो रोला के पिर्थियक चरण में होत मात्र हैं कितने मात्र होती हैं 24 मात्र हैं सी वाला विकल्प ठीक होगा चलि कुश्य नमर देखते हैं 15 को राम रमापती कर धनू लेहू यहां कौन सा अलंकार है ना तो अलंकार देखी अलंकार और छंद के उपर हम वीडियो नहीं लेकर के आएं तो बहुत जल्द हम इनी के उपर वीडियो लेकर के आने वाले हो सकता है आज दिन में आपको एक वीडियो दें जो की प्रत्ते से थातनी है ना सोले से लेके 20 तक 16–20 तक हम सही वरतिनी का चैयन करना है तो चलिए करते हैं सी नििट्रेली ऐसानी से कर लेंगे 6geschczyण सूल वे को देखिए 6 सूल वे वाले में corruption हो जाए गा सत्रवे वाले को देखी, सत्रवे में A सही लिखा हुआ है, अठारवे में D सही लिखा हुआ है, उन्निसवे में A सही लिखा हुआ है, और बीसवे में A सही लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, आप अपने हिसाफ से लगाईए, जब आपको सही ना लगे, तवांसरकी को च चलिए, कुश्ण देखते हैं 21 मों को, सही भिलूम सब का चयन करना है वह हम को, ठीके? तो कुश्ण नम jeszcze 21 है अनाधर, तो अनाधर का भिलूम क्या होगा? यह पूचना चाहरा है, तो अनाधर का हो जाएगा दोस्तों, आदर, क्या हो जाएगा? आधर चली कुश्य नमर देखते हैं 22 अभिग तो अभिग का भिलूम बताना है दोस्तों में कि क्या हुआ अभिग का मतलब आपको पता होना चाहिए अच्छे से कि क्या होता है तो अभिग्ग का मतलब होता है जानने वाला किससे होता है जानने वाला और अनभिग्ग का मतलब होता है ना जानने वाले से तो भी वाला ठीक है यहां से इस हिसाब से देखें तो चलिए अथ और इती यह तो आप बहुत आसानी से फैचान लेते हैं इसको तो अथ का इती हो और निर्ष्ठुर का मतलब बिलकुल उल्टा होता है कि जिसके मन में कोई भी करवना ना उठती हो रिजू है ना तो 25 ये भी बहुत आसान है तो टी बाला इसका सही होगा बक्र ठीके तो 25 तक हमने कवर कर ले चलिए 26 से 30 को शें तक देखते हैं नीचे 4-4 सब्दों के समूद ये गए पिरतिये के 3-3 परियावत हैं और एक भिनार्तक सब्द को चुनिए ठीके तो बहुत आसाने से इसको भी कवर करते हैं तो कहने का मतलब ये है कि 3 सब्द लगभग एक से हैं जो अपना एक सा अर्थ रखते हैं कोई एक सब्द ऐसा है इसमें जो अपना भिन अर्थ रखता है वो हमें चुनना है इसमें से तो देखिए 26 में देखिए उत्सब, उत्सा, पर्व और समारो है ना ये समारो होना चाहिए ठीके कोई नी लेकिन जो बी बाला दिखाई दे रहा है हमको उत्सा ये बिल्कुल अलग है दोस्तों है ना तो यहां से भी ठीक हो जाएगा 27 को देखिए दिवस बासर दिन प्रिशून है ना ये देखिए तीनों दिन से सम्बन देता है ये अलग हो गया फूल पे चला जाएगा ये देखिए 28 को देखिए कनक स्वान हीरक हेम 28 को पहचान लेंगे आप इसको हीरक जो बिल्कुल अलग चीज़ है हीरा से हो गया ये और ये बाकी सौने से सम्बन देता है तीनों 29 को देखिए अस वहे तुरंग कुंजर है ना तो ये सब तीनों जो दे रखें ए बी और सी ये सब घोड़े के परियावाची होते है लेकिन कुंजर जो होता है वो अलग सब्द है दोस्तों यहां से ठीक है 29 का डी हो जाएगा चलिए कुशन नमर देखते हैं 30 बादल पायोधर बारिज बारिद देखिए इसमें से देखिए 30 वाले को इसमें से आपको साइथ थोड़ी दिक्कत आ सकती है लेकिन आनी नहीं चाहिए तो ये तीनों बादल के परियाए बाची है दोस्तों ए बी और डी सी वाला अलग हो चलिए सनमार्ग है ना तो सनमार्ग में किस तरह की संदी है आसानी से पहचाने हो इसको कोई दिक्कत नहीं बहुत ही आसान कुशन है ना तो सनमार्ग में होगी दोस्तों वेंजन संदी ग्यानो उदे है ना तो ग्यानो उदे में तो आपने पहचाने लिया होगा कि इसमें तो स्वरसंदी है, कौन जी संदी है, स्वरसंदी, चलिए, निराधहार है ना, तो नी पिलस आधहार है ना, तो बिसर्ग संदी, आपको पता चल गया होगा, 33 वाले में, तो C वाला आंसर ठीक हो जाएगा, 24 को देखते है June, निम्लिखे सब्दों में से किसमे, बिसर्ग संदी है, है ना, तो अतयव, नरेंदर, सज्जन, सदेव, तो अतयव में जो लग Walmart रहा है दो वो हमको बिसर्ग संदी लग आप देखके बताईए कि आपे वीजनि लगरा ड़ा तो अताय में जो है वो विसर्ग संधी है चलिए निम्लि के सब्धों मैं से बेंजन संधी को चांड़ी शब्तरी सी निराध। सदकार हिमाले है ना तो देखिए सब बेंजन संदी पेंचान नहीं है नाम को तो बेंजन संदी को आप बहुत अच्छे से पेंचान लेंगे कौन साथ 35 का सी अच्छे कुश्चन है सभी तो 36 कुश्चन को देखते हैं पीतांबर में किस प्रिकार का समास है तो आसानी से इसको लगा लेंगे पीतांबर में किस प्रिकार का समास है ठीक है चलिए कुश्चन नंबर देखते हैं 27 को चलान कमल में किस प्रिकार का समास है इसको भी आप आस सवार में किस परकार का समास है ततपुरु समास है बहुत आसानी से आप इनको पहंचा लेंगे समास आपने पढ़ें और आसान कुश्या नहीं है कोई हाड कुश्या नहीं है 29 को देखी 14 घा में किस पिरकार का समास है तो चाह रहा आपस पता चले आज के संख्यावाची ए दीगों शमास घर्व सुनने में किस परकार का समास है कैसा है कीश़ 10-akukan फारब देखते है ना अनेख सब्दों के लिए 10 है ना it जो ब्योर्थ की बाते करता हो है ना जो भिष्रत की बाते करता हो से हम क्या कहते हैं बाचाल कहते हैं क्या कहते हैं बाचाल से जीता जा सकता है उसे क्या कहते हैं दुर्जे कहते हैं बच्पन और जवानी के बीच की अवस्ता आप लोगों में से बहुत सारों की चल दे होगी यह भी तो पैतालिस का क्या बताईए तो यह इसे हम कहते हैं बहुत ही अच्छा कुछ दें इंपोर्टेंट हम इसको कह दे कहते हैं इससे कहते हैं वैसंदी क्या कहते हैं वैसंदी सी वाला चलिए कुछ नमर 45 से 50 तक देखते हैं रिक्तिस्थानों की पूर्ती करिए ठीक है कोई दिक्कत नहीं बहुत आसानी से कर लेंगे तन को कपड़ा ना खाने को रोटी है तो यह वाला आ जाएगा यहां से ख साथमा बुद्ध करोणा की साक्षातकार डॉट क्या आएगा इसमें आप एंचान के बताए तो क्या आएगा बिग्ग रहे थी साक्षातकार बिग्ग रहे थी एना एवाला फोटी एट का यह हो जाएगा किसी भी कुछिशन में अगर आपको डाउट लग रहा है तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं उसका निस्ताना हम कर देंगे फुट्टी नाइन को देखते हैं इन में से पुलिंग नहीं है इन में से अच्छा हो कोई बात नहीं है डैस लगा के बताना है कि इन में से कौन सा सब्द पुलिंग नहीं है तो आप डाली कौन सा सब्द आपके तो आपके कितने बैठ रहे हैं आप हमें कमेंट्स करके जरूर बताएंगे आज का टेस्ट आपको पसंद आया होगा अब कोई भी वीडियो नहीं रुकेगी यानि कोई भी क्लास नहीं रुकेगी बागी हम सारी क्लासों को proper कर देते हैं अब जल्दी से ठीक है तो वीडियो अगर अच्छा लगा आए तो दोस्तों वीडियो को share भी कर दिया करिया आप अपने दोस्तों वगेरा में ठीक है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत